तो सोशल मीडिया का चेंड लेटर आज के दिल में कितना बुर हो सकता है क्या इस लेटर हमारी जान ले सकते हैं और एक साइगो किलर का भयानक काम किस हद तक हमारी लाइफ को इफेक्ट कर सकता है यही आपको आज इस कहानी से पता चलेगा अगर आप पहले बार इस चैनल पर आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना और उस घर के दोनों कपल आफिस जाने के लिए दोनों कार में बेट जाते हैं जैसे ही वो कार चलाते हैं वो लड़की भी जमीन पर गीशती हुई किशते चले जाती है वो लड़ी लड़की को नोटिस करके कार को रोक लेती है लेकिन वो आदमी अनजाने में कार के साथ लड़की को घसित तवा ले जाता है फिर हमें न्यूस में आज कल की टेकनोलोजी के बारे में बताया जा रहा था जहापर टेकनोलोजी के आड़ में दूसरे के अकाउंट को हेक किया जा रहा था और उनका गलत फाइदा उठाया जा रहा था फिर उसी सीटी में एक लड़की रेती है जिसका नाम जेसी था उसकी रेचल नाम की एक दोस्त भी थी दोनों को हमेशा इंटरनेट की डेटिंग साइट से फेक आईडी के लोग ही मिलते हैं और अगल दिन कॉलेज में हम जेसी के बागी के दोस्त माइकल और जोनी को देखते हैं उसी कॉलेज में रेचल का भाई नील भी पढ़ता था वो दोनों के बीच में हमेशा से ही जगला हुआ करता था कॉलेज में डांटे भी पढ़ता था जो कि जेसी को भूच जाता पसंद करता था वो अपनी एक कार बना रहा था वो जब भी वो कार रेडी होगी वो सब से पहले उसमें जेसी को कार में बिठाने का प्रॉमिस करता है अब उसी दिन कॉलेज में प्रोफेसर उन सब को टेक्नलोजी के गलत कामों के बारे में बताता है कि कैसे कोई भी उनका एडर्स निकाल सकता है लेकिन स्टुडेंट्स इन सब पर ध्यान नहीं दे रहे थे अब रात को नील को अपने कंप्टर में एक मेसेज के जरिये एक चेन लेटर मिलता है और अगर वो इस लेटर को किसी को भी सेंड नहीं करेगा तो वो मार जाएगा अगर आपको चेन लेटर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूँ यह कुछ ऐसे लेटर या मेसेजिस होते हैं जिनको हमें बागी लोगों को फारवर्ट करना होता है नहीं तो उसके बदले में कुछ हमारे साथ में बुरा होगा अगर नील इस लेटर को किसी को भी नहीं बेज़ेगा तो वो मार जाएगा फिर नील उस लेटर को डिलिट करने ही वालता है और तबी वहाँ पर रेचल को देख लेती है वो पांच लोगों को वो लेटर सेंड करने ही वाली थी कि तबी नील वाँ पर आकर उसे रोग देता है लेकिन गलती से नील के हतों पांच लोगों को वो लेटर चला जाता है वो लेटर जौनी को मिलता है लेकिन वो तुरंद उसे डिलिट कर देता है देविन भी उस लेटर का मजग बना रहा था कुछ समय के बाद में जोनी जब पानी पी रहा था तो किलर वहाँ पर आकर उसे मार कर उसे ब्योश कर देता है और फिर उसे चेन से बुरी तरह लटका देता है डांटे को भी वो लेटर मिलने पर वो उसे इस्पेम मेसेज समझ क अगर उसे डिलीट कर देता है और किलर को फोरण यह पता लग जाता है कि डांटे ने मेसेज को डिलीट कर दिया है अब अगले दिन पुलिस और डिटेक्टिव क्रेंशो दोनों को जोनी की लाश मिलती है और जिस चेन से जोनी को मारा गया था वो कभी भी जिम में नहीं थ इस तरफ डांटे अपनी कार को बनाने में लगा वा था और उसको कार में कुछ खरबी मेसूस होती है वो कार से उधर कर देखता है तो उसे कार के इंजन से ओईल लिक होतावा दिखाई देता है वो चेक करी रहता और तबी किलर एक भारी चीज की चेन कार देता है और उस पता लगता है कि जोनी का दोस्त केविन भी अब मिसिंग है अब अगले दिन उस प्रोफेसर के लेसन से जेसी किसी बात को नोटिस करती है इधर करेंचो ब्रेटबोर से उन चेन्ज के बारे में पूछता है ब्रेटबोर ने उन चेन्ज को देखा तो था लेकिन उसे कहां देखा था उसे कुछ नहीं पता था इधर JC पता लगा लेती है कि उसके दोस्त में से किसको चेन लेटर मिला है वो रेचल को भी साउधान करने के लिए कॉल करती है लेकिन रेचल उस ताम नहा रही थी फिर वो नील को कॉल लगाती है पर नील उस टाइम गेमिंग सेंटर में बीजी था लेकिन जेसी की बातों में परिशानी देखकर वो फोरण उसे मिलने के लजाता है इदर रेचल जब नहां रही थी तो उसे घर में किसी के होने का एसास होता है और वो जब बाहर जाकर देखती है तो वहीं पर किलर चेन लेकर रेचल के पीछे मोजूद था जो कि उसे चेन से पकड़ लेता है और रेचल जोड से चिल्लाती है जेसी और निल भी जब घर पर आते हैं तो देखते हैं कि रेचल अब नहीं रही है और उसे उस किलर न मार दिया है और घर में पुलिस मोजूद थी जेसी पुलिस को उन चेन लेटर के बारे में बताती है कि किस तरह लेटर केसी को फारवर्ड ना करने पर कोई न कोई मारा जाता है डिटेक्टिव क्रीशो वो मेसेज जेसी को उन्हें सेंड करने को कहता है पर जेसी मेसेज सेंड नहीं करना चाहती जी क्योंकि इसके बाद उनको और चार लोगों को वो मेसेज भेजना होगा अब इस केस में और एक ओफिसर वाइगन जूड गया था और वाइगन के अनुसार वे सारे चेन एक जैसे थे और उन पर कुछ बारकूट बनावा था जैसे कि वो किलर टेक्नोलिज से जुड़ा हुए लोगों को मानना जाता है अब इस तरफ जैसी को पता चल जाता है कि किलर ने उनके मुबाइल पर वाइरस को डाल जाता है जिससे कि किलर को उनके ठिकाने का आरम से पता चल जाता है और इस बारे में बताने के लिए जैसी माइकल और निल से मिलने जाती है निल बहुत परशान था क्योंकि उसके लेटर सेंड करने के बाद सबकी मौत हो रही थी और उसबकी मौत के लिए खुद को जिम्मेदर मान रहा था तब लिए निल को फिर से चेंड लेटर का मेसेज आता है और किलर कहीं न कहीं उस पर नज़सर रख रहा था क्योंकि अगर वो जिन्दा रहना चाता है तो उससे इस मेसेज को आगे बेशते रहे ना होगा अब रात को एक के बाद एक chain letter message नील को आ रहे थे और बहुत परिशान हो रहा था और वो उस message को delete कर देता है killer इसी मुख्य का इंतसार कर रहा था और वो नील को chain से माड डालता है जैसी माइकल को chain letter उसे send करने को केती है ताकि वो उसको क्रेशो को send कर पाए और माइकल उसे message send कर देता है इधर क्रेशो पलीस की information के हिसाब से एक abandoned building में जाता है जहांपर वो ही chain से केविन लटकावा दिखाई देता है वो केविन की मदद कर पाता उससे पहले ही एक trip की वज़े से केविन जिन्दा ही आग में जल जाता है क्रेशो उसकी मदद भी नहीं कर पाता है और क्रेशो पुलीस से यह भी पता लगा लेता है कि किलर ने उसके सारे computer को hack कर लिया है और जो wagon बनकर आया है वो wagon है ही नहीं असली wagon तो कब का मर चुका है तब जाकर क्रेशो को बारबट की बाते याद आती है कि किस तरह किलर टेक्नोलोजी से ज़्यादा जुड़ हुए लोगों को ही मार रहा है तब ही किलर उसके पीछे आता है और चेन से उससे भी मार डालता है और इन सबसे पीछा चुलाने के लिए जैसी अपने फोन को तोड़ देती है लेकिन इससे पहले ही खुद बचने के लिए माइकल ने उस चेन लेटर को जैसी को सेंड कर दिया था और ये मूवी के शुरुआत में कार के गसीटने से जिसकी मौत हुई थी वो और को यहीं जैसी थी और अनजाने में जैसी के पैरेंट सी जैसी को बुरी तरीके से कीच रहते और जैसी की बोड़ी के कई सारे टुकले हो चुके थे और इसी के साथ में ये मूवी ये पैंड होती है दोस्तो इस मूवी में टेकनोलोजी के बुरे साइड एफेक्ट को दिखाया गया है कि किस तर हम टेकनोलोजी में इतने ज़ादा खो जाते हैं कि हम ये नहीं जान पते हैं कि कोई हर टाइम हमारा फायदा उठा रहा है और वो हम पर नज़र रखे हुए हैं किलर को टेक्नोलजिय से जुला लोग पसंद नहीं थे तो वो उनको चेन लेटर भेजता था और मारी गई थी वो डिटेक्टिव क्रेशो भी उसी लेटर के वज़े से मार गए थे जो उसने घुट के मोबेल पर फरवर्ट करवाय था तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आए होगा वीडियो आपको पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और नीचे कमेंट करके जरूर जाना क्योंकि मैं जल्दी आपके लिए एक और वीडियो लेकर आने वाला हूँ